हाई डेवलपर्स, लास्ट पार्ट के अंदर हम लोगों ने एक स्टैटिक कार्ट पेज की यूआई को रेडी कर लिया था। अब हम लोग इसको डायनेमिक करने वाले हैं। जितना भी आपको यहाँ पे कंटेंट दिख रहा है, चाहे कार्ट की लिस्ट हो या फिर प्राइस वगैरह हो, सबको हम लोग डायनेमिक कर लेंगे। पॉइंट्स देख लेते हैं। अच्छा, एक इसके अंदर बग भी फिक्स होगा और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बग है। हो सकता है कि आप लोगों में से किसी ने नोटिस करा भी हो। सो <clears throat> सबसे पहले हम लोग एक एपीआई को इंटीग्रेट करेंगे ताकि जो हमारा कार्ट वाला डाटा है वो सारा का सारा डायनेमिक आ पाए डेटाबेस से। उसके बाद में कार्ट के जो ये वाला पार्ट है इसको हम लोग डायनेमिक करेंगे। इन स्टैटिक कंटेंट को हटा के यहाँ पे for N G for each loop, N G for loop लगा देंगे और हमारा डाटा डायनेमिक हो जाएगा। और बाद में जो price, tax, delivery charges, discount वगैरह, इसको भी हम लोग डायनेमिक करने वाले हैं। ऑलराइट, और जो मैं आपको बग की बात कर रहा हूँ वो आपको बता देता हूँ। अभी देखो यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है। अगर मैं यहाँ से एक बार के लिए लॉग आउट कर दूंगा तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली सर्च का ऑप्शन दिखेगा। होम पे जाऊंगा, प्रोडक्ट वगैरह सर्च करूंगा, हर जगह पे आपको सर्च वाला ऑप्शन दिख रहा है। बट एक बार के लिए अगर मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ, लेट से सेम यूजर से कर लेता हूँ मैं, A B C one two three, और जैसे मैं यहाँ पे लॉगिन करूंगा आप देखोगे कि ये सर्च वाला ऑप्शन है गायब भी हो गया है। इसको भी हम लोग फिक्स करेंगे, छोटी सी मिस्टेक हो रखी है उसको ठीक करेंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऑलराइट, सो सबसे पहले मैं प्रोडक्ट सर्विस वाली फाइल के अंदर आ, एक सर्विस बनाता हूँ ताकि एपीआई का डाटा हम लोग फेच कर पाएँ। तो डायरेक्टली मैं यहाँ पे उसी फाइल के ऊपर जाऊँगा, डायरेक्टली सर्विसेज के अंदर प्रोडक्ट सर्विस डॉट टी एस, और यहाँ पे लेट से मैं एक और एपीआई बनाता हूँ, सर्विस बनाता हूँ जिसका नाम होगा करंट कार्ट। आप इसका नाम कुछ और रखना चाहो तो वो भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अंदर हमें आ, किसी पैरामीटर की जरूरत नहीं है एक्चुअली, यहीं पे हम लोग पैरामीटर गेट कर लेंगे बिकॉज जो हमें चाहिए वो है यूजर आईडी, और यूजर आईडी हम लोग लोकल होस्ट से निकाल सकते हैं, लोकल स्टोरेज से निकाल सकते हैं, राइट। सो सबसे पहले हम लोग वही कर लेते हैं। और अगर आप थोड़ा टाइम सेव करना चाहते हो तो आप हेडर वाली फाइल के अंदर चले जाओ, आपको थोड़ा सा टाइम भी सेव हो जाएगा। डायरेक्टली यहाँ पे जाओ, ये दो लाइन है आपको, बस ये दोनों लाइन कॉपी करनी है और कुछ नहीं करना। सो यहाँ पे इसको पेस्ट कर दो डायरेक्टली, ठीक है। लोकल स्टोरेज से हमें डाटा भी गेट हो गया और उसको हमने कन्वर्ट भी कर लिया जेसन फॉर्मेट में, जो जेसन फॉर्मेट को पार्स भी कर लिया। सो अब यहाँ पे आपको सिंपली करना है रिटर्न, रिटर्न के बाद में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे this dot H T T P dot get, और गेट के बाद में हम लोग यहाँ पे हमारा यूआरएल पास करेंगे और यूआरएल हमारा ये रहा, ठीक है। इसके अंदर आप डायरेक्टली जो ये यूआरएल है ना, इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, आपकी जो यूज़र आईडी है ना वो डायरेक्टली पास कर सकते हो। सो कैसे पास करोगे, यूज़र डेटा डॉट ID, alright. सो इससे हमें यूज़र की आईडी मिल जाएगी और हमें हमारा डाटा वो मिल जाएगा। इसका टाइप डिफाइन कर सकते हैं हम लोग। सो इसका टाइप हम लोग लिख देंगे कार्ट, कार्ट का डाटा आएगा और एक नहीं मल्टीपल डाटा होगा, तो हमने यहाँ पे एरे भी लगा दिया। ऑल राइट, सब कुछ ठीक है मेरे हिसाब से, यहाँ पे कोई इशू नहीं है, हमें प्रॉपरली डाटा को रिटर्न कर दे। कुछ इशू होगा तो हम लोग देखेंगे जब इसकी जरूरत पड़ेगी। सो अब हम लोग क्या करते हैं, वापस से हम लोग कार्ट वाली फाइल के अंदर जाते हैं। कार्ट वाली फाइल रही ये, इसकी टीएस वाली फाइल में जाएंगे और एक इसका इंस्टेंस क्रिएट करेंगे हम लोग। यहाँ पे आता हूँ मैं कंस्ट्रक्टर में, जैसा हम लोग हर जगह पे अगर आप देखना चाहो तो हेडर वगैरह भी देख सकते हो, हम लोगों ने एक इंस्टेंस क्रिएट करा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइवेट राउट का, ठीक है। तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ भी करेंगे, यहाँ पे करेंगे प्राइवेट और प्रोडक्ट, इसका इंस्टेंस क्रिएट करेंगे। किसका इंस्टेंस क्रिएट करने, क्रिएट करने वाले हैं, प्रोडक्ट सर्विस का। ऑल राइट, आफ्टर दैट हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे लिखेंगे this dot product dot current cart, right, और इसको हम सब्सक्राइब भी करेंगे बिकॉज, uh, डाटा हमें चाहिए यहाँ पे, इसको मैं सब्सक्राइब करूँगा। यहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए आप, uh, यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन पास करोगे और यहाँ पे हम लोग इससे रिजल्ट गेट कर लेते हैं। ऑलराइट, चाहो तो रिजल्ट को प्रिंट करवा के देख लेते हैं एक बार के लिए क्या हमें मिला है। यहाँ पे चेक कर लेते हैं रिजल्ट में सब कुछ ठीक मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। थोड़ा मैं यहाँ पे <clears throat> इंस्पेक्ट एलिमेंट करता हूँ और कार्ट वाले पेज में जाता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे कार्ट वाले पेज के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पे कुछ एरर आया है, इसको मैं चेक कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो यहाँ पे क्या आ गया, कार्ट इक्वल टू वन, और यहाँ पे कुछ एरर आ गया है। सो एक बार के लिए देख लेते हैं सर्विस में क्या एरर लग रहा है मुझे। राइट, सही में यहाँ पे एरर है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा के हमें यूज़र आईडी लगाना था, राइट। अब यहाँ पे एरर नहीं आना चाहिए, ये रिलोड हो जाएगा एंड हमें पता चल जाएगा अगर कुछ इशू होगा तो। <coughs> ओके, सो अब आप देख सकते हो दो डेटा हमारे पास आ चुके हैं। अब आप बोलो यार ये यूआई क्यों फटा हुआ है, देखो आ, यहाँ पे ना अगर हम लोग इसको सही ठीक कर लेंगे तो परफेक्टली ठीक हो जाएगा। अभी हम लोगों ने कंसोल साइड में ओपन कर रखा है इसलिए थोड़ा सा ऐसा लग रहा होगा आपको, अदरवाइज कुछ इशू, इशू इसके अंदर है नहीं। अभी दो प्रोडक्ट है, अब मान लो मुझे तीसरा प्रोडक्ट भी ऐड करना है। यहाँ पे अभी के लिए रिमूव टू कार्ट काम नहीं कर रहा, वो हम लोग अभी नेक्स्ट वाले पार्ट में करेंगे। आ, अभी के लिए मान लो कि आप क्या क्या है हमारे पास, ओ दो सेम प्रोडक्ट ऐड हो रखे हैं ये वाले। सो इसके ऊपर जाके एक प्रोडक्ट को मैं रिमूव कर देता हूँ। अब मेरे पास एक ही प्रोडक्ट रह गया, ठीक है। वापस आता हूँ और यहाँ पे मैं एचपी वाले लैपटॉप को ऐड कर लेता हूँ। जैसे मैंने एचपी वाला लैपटॉप ऐड करा, यहाँ पे आया तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास दो प्रोडक्ट आ चुके हैं, एचपी वाला लैपटॉप और ये। राइट, तीन चार भी ऐड करके दिखाऊंगा मैं आपको, बट अभी के लिए एक बार इनसे काम कर, आ, काम चलाते हैं। और वापस से हम लोग आते हैं यहाँ पे कार्ट वाले पेज के ऊपर। यहाँ पे मैं एक प्रॉपर्टी ले सकता हूँ, कार्ट डेटा, राइट। इसका हम लोग टाइप डिफाइन कर सकते हैं कार्ट वाला एरे, बिकॉज हम लोग कार्ट का डाटा ही ले रहे हैं हम लोग एपीआई से। और ये अनडिफाइंड भी हो सकता है, जैसे कि बाय डिफ़ॉल्ट ये अनडिफाइंड है। ऑलराइट, सो अच्छा कार्ट वाला इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो ओ, ये क्या ओपन हो गया यार, सेटिंग इसको हटा देता हूँ। और डाटा टाइप के अंदर आपको पता है कि हम लोगों ने कार्ट का टाइप डिफाइन कर रखा है, अब बहुत बार बता चुका हूँ आप ये ये चीज़ मैं आप लोगों को। सो ये भी हम लोगों ने कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, दिस डॉट कार्ट डेटा के अंदर रिजल्ट डाल देता हूँ, ठीक है। रिजल्ट डल गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं कार्ट डाटा को आके एन जी फोर लूप में लगा दूंगा यहाँ पे यूआई पे। सो सबसे पहले जो ऊपर वाला, चाहो तो आप सबको हटा सकते हो, इनकी हमें जरूरत नहीं है, इतने सारे कंटेंट की हमें जरूरत नहीं है, बस हमें यहाँ पे एक यूएल की जरूरत है। ये इसको डायनेमिक कर देता हूँ। यहाँ पे लगाता हूँ स्टार एन जी फोर, और उसके बाद में हम लोग ले लेंगे यहाँ पे let cart of cart of cart data, cart data. और अब इस कार्ट को हम लोग यहाँ पे डायनेमिक पेस्ट करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले इमेज चेंज करता हूँ मैं, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग cart data dot image, image है या फिर <coughs> इमेज ही होगी या फिर आईएमजी होगी, डीबी में चेक कर लेते हैं एक बार के लिए। कार्ट के अंदर आईएमजी है, ठीक है, राइट, ओके। सो उसके बाद में हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम लिख देते हैं, जो भी हमारे प्रोडक्ट का नेम रहेगा। यहाँ पे आएंगे कार्ट डॉट नेम, प्राइस लिख देते हैं, कार्ट डॉट प्राइस, क्वांटिटी लिख देते हैं, dot quantity. Alright, add to cart अभी के लिए ऐसा कैसा रहेगा, इसके अंदर अभी हम लोग ये पेज क्रिएट नहीं कर रहे, वो नेक्स्ट वाले पार्ट में करेंगे। सो, अभी आप यहाँ पे देख पाओगे, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर दूं क्या, अच्छा यहाँ पे ठीक दिख रहा है, ठीक है, इससे हमारा काम चल जाएगा। सो, या फिर मैं इसको बिल्कुल ही ऐसे कर दूं, यार ये रिस्पॉन्सिव काम नहीं कर रहा। अच्छा इसको देखते हैं बाद में। ओके, सो अभी आप देख सकते हो दोनों की इमेज वगैरह यहाँ पे आ गई है, ये ठीक दिख रहे हैं, प्राइस की क्वांटिटी वगैरह सब कुछ ठीक दिख रही है हमें। ऑलराइट, सो अब आप मान लो एक और प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हो, तो लेट से आप शू, आपको शूज़ ऐड करने हैं, यहाँ पे आओ और ऐड टू कार्ट करो, तीन आइटम हो गए। यहाँ पे आते हैं तो आपको यहाँ पे तीन आइटम दिख रहे हैं, ग्रेट, परफेक्ट। ओके, यहाँ पे डाटा दिख गया। अब हमें ये वाला पार्ट है ना, इसको भी डायनेमिक करना पड़ेगा सेम इसी तरीके से, राइट। सो इन देखो यहाँ पे काफी सारी चीजें हैं प्राइस के लिए, अमाउंट है, टैक्स है, डिलीवरी चार्जेस है, डिस्काउंट है, और फिर टोटल भी बनाना है। इन सबको हमें करना पड़ेगा एक एक करके। तो कार्ट वाले पेज के ऊपर आता हूँ वापस से, और एक मैं ना एक डेटा टाइप और बना लेता हूँ इसके अंदर। अब डेटा टाइप हम लोग क्या बनाने वाले हैं, लेट्स से इसका नाम रख लेते हैं export price summary interface and उसके बाद में कर देता हूँ मैं प्राइस समरी, ठीक है। और इसके अंदर आप क्या क्या रख सकते हो, प्राइस रख सकते हो, प्राइस का टाइप क्या रहेगा, नंबर, वैसे सबका ही नंबर रहेगा। उसके बाद में डिस्काउंट भी नंबर ही रहेगा, आफ्टर दैट टैक्स भी नंबर ही रहेगा, एंड डिलीवरी, डिलीवरी चार्ज लिख लो, मैं डिलीवरी लिख रहा हूँ, जल्दी काम निपटेगा। और उसके बाद में टोटल, वो भी मैं नंबर ही लिख दे रहा हूँ। ऑलराइट, सो प्राइस समरी आ गया। अब इसको हम लोग यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। सो मैं यहाँ पे फिर से इसका नाम सेम ही नाम रख देता हूँ, प्राइस समरी। इसका टाइप भी प्राइस समरी रह सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, और अनडिफाइंड भी हो सकता है, अनडिफाइंड भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या कह रहा है, हम्म, अच्छा ये अनरिजॉल्व बता रहा है, कहते हैं इंपोर्टेड नहीं है, इसको मैंने इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। और मैं सिंपल बताऊं, यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है एक्चुअली, इस, इस तरीके से डायरेक्टली यहाँ पे आओ और जितनी भी ये चीज़ें हैं ना अनडिफाइंड करने की जरूरत ही नहीं है, सब कुछ बाय डिफॉल्ट जीरो जीरो रख लो, बिकॉज अनडिफाइंड क्यों रखना है, ये चीज़ें तो हमें यूज़ करनी है ना। तो यहाँ पे क्या करो, प्राइस भी जीरो, डिस्काउंट जीरो, अपने आप बाद में इनकी वैल्यूज होती रहेगी, zero zero and total amount भी जीरो। ऑलराइट, सब कुछ जीरो जीरो हो गया। अब इसको आप चाहो तो यहाँ पे कर सकते हो इंटीग्रेट, बट अभी इसमें कुछ वैल्यूज डाल देता हूँ मैं, और डायरेक्टली ऐसे अनडिफाइंड करने की जरूरत नहीं है। सो, वो करने के लिए मैं क्या करना पड़ेगा, आ, सबसे पहले जो कार्ट डेटा है ना, इससे मैं डाटा को निकालना पड़ेगा। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसके अंदर ही लगा देता हूँ रिजल्ट, एक प्राइस नाम से आप चाहो तो कुछ वेरिएबल भी ले सकते हो, लेट प्राइस, प्राइस नाम से वेरिएबल ले ले, बिकॉज सारे के सारे प्रोडक्ट का प्राइस इकट्ठा करना है ना, काउंट जोड़ना है इनको, जैसे कि वन टू थ्री इन सबको जोड़ना है। अब जोड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले प्राइस रख लेते हैं एक जीरो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, रिजल्ट डॉट फॉर ईच लगा सकते हैं इसके ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। सो फॉर ईच लगाएंगे और इसमें लगा देंगे हम लोग एक आइटम रख लेंगे, यहाँ पे लगा देते हैं आइटम। और अब हम लोग क्या करेंगे, प्राइस ये हो गया। प्राइस के अंदर जो प्राइस है हमारा करंट वो प्लस आइटम डॉट प्राइस, ठीक है। अभी के लिए अगर मैं प्राइस चेक करूँ कि क्या प्राइस आया है मेरा यहाँ पे, यहाँ पे कंसोल डॉट वो ऑन करके, तो हो सकता है ये प्रॉपर प्राइस ना दे हमें। लेट्स सी एक बार के लिए क्या मिलता है हमें। अगर स्ट्रिंग देगा तो इसको फिक्स करते हैं हम लोग। अब देखो इसने ना सबको एज ए स्ट्रिंग ऐड कर दिया, तो इसके लिए ना एक बड़ा सिंपल सा जुगाड़ है, आप क्या कर सकते हो, जुगाड़ नहीं एक्चुअली सही में लॉजिक है वो। आ, जो प्राइस है इसके आगे एक और प्लस लगा दो यहाँ पे, ठीक है, या फिर इसको ऐसे कर लोगे तो भी काम चल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये क्या करता है, जो हमारा प्राइस है ना करंट, उसको अगर वो स्ट्रिंग के अंदर है तो उसको न्यूमेरिक वैल्यू के अंदर कन्वर्ट करके दे देगा। और अभी आप देख सकते हो इन तीनों को काउंट करना one lakh fifty three thousand ही बनेगा। ऑलराइट, ओके, सो नेक्स्ट चीज़ क्या है, अगर हमने इसको कैलकुलेट कर लिया है तो इसको थोड़ा सा फॉर्मेट भी कर देता हूँ। अब हमें इसके हिसाब से ना जो प्राइस का टैक्स है, डिस्काउंट है, वो भी हमें एक एक करके कैलकुलेट करना पड़ेगा। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, this dot price summary dot price, उसको तो मैं लगाता हूँ यहाँ पे प्राइस, ये तो हो गया हमारा प्राइस, ठीक है। उसके बाद में this dot price summary dot discount. अब मान लो कि वैसे आप अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हो, कांस्टेंट फाइल बना के डेटाबेस से भी रख सकते हो। अब बड़े बड़े प्रोजेक्ट में तो डेटाबेस में रखते हैं, बट इतना बड़ा भी प्रोजेक्ट बनाने के लिए तो काफ़ी सारे डेवलपर चाहिए होते हैं। सो अभी के लिए मैं स्टैटिक दे रहा हूँ यहाँ पे, जितना भी होगा इसमें होगा प्राइस डिवाइड बाय टेन, ठीक है, टेन से डिवाइड कर दिया, यानी कि इसका दस परसेंट डिस्काउंट हो गया। This dot price summary dot tax, अब टैक्स इसमें कितना लगेगा, मान लो कि टैक्स फिर से टेन परसेंट है या फिर फाइव परसेंट जितना आप देना चाहते हो, प्राइस डिवाइड बाय टेन परसेंट ये कर सकते हो आप। एंड उसके बाद में डिलीवरी चार्जेस भी लेट से आपको लगाने हैं, this dot price dot delivery equal to, ये स्टैटिक रहेंगे, लेट से हंड्रेड रुपीज़ लगने हैं आपके uh, उसके हिसाब से, ठीक है। ये सारी सारी चीज़ें फिक्स हो गई। अब हमें टोटल अमाउंट भी चाहिए, टोटल अमाउंट कितना आया। टोटल अमाउंट के लिए आप चाहो तो लूप लगा सकते हो, बट मैं अभी के लिए लूप नहीं लगा रहा, ठीक है, मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ। प्राइस समरी डॉट टोटल। अब टोटल के अंदर क्या क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो दिस प्राइस को इन सबको जोड़ दो, यहाँ पे जितना भी है हमारे पास प्राइस रहने देते हैं, समरी वाला प्राइस लेते हैं, this dot price summary dot price plus tax बनेगा जितना, दिस डॉट प्राइस समरी, और इवन अगर आप थोड़ा सा और इजी करना चाहते हो तो डायरेक्ट ऐसे ही लगा दो, जैसे कि जो प्राइस था आपका सबसे पहले वो इजी रहेगा, इतना बड़ा कुछ लिखना नहीं पड़ेगा, बिकॉज वैल्यू तो वही जा रही है ना। Price plus price divide by डिवाइड बाय टेन और इसको इस तरीके से आप ब्रैकेट के अंदर लिख सकते हो राइट अदरवाइज ये कैलकुलेशन में प्रॉब्लम करेगा आपको राइट आफ्टर दैट प्लस जो आपके डिलीवरी चार्जेस हैं हंड्रेड वो लगा लो और वन टू थ्री ठीक है टैक्स तो हमें एक्चुअली कम करना है इसके अंदर से, ठीक है? और अगर टैक्स आपको कम करना है तो इसमें से आप एक चीज़ और कर सकते हो minus price divide by ten ये आपका टैक्स हो गया, ठीक है? या फिर डायरेक्टली ये वैल्यूज़ भी यूज़ कर लोगे तो भी चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एंड अब मैं यहाँ पे आके एक बार के लिए चेक कर लेता हूँ कि क्या प्राइस बना है टोटल कंसोल डॉट वन और प्राइस समरी चेक कर लेता हूँ मैं। This dot price summary and let's see कि क्या क्या मिला है हमें प्राइस समरी के अंदर। थोड़ा सा इसको इधर रखूंगा मैं भी के लिए। देखो प्राइस समरी के अंदर में सारी की सारी वैल्यूज़ प्रॉपर मिल चुकी हैं, ठीक है? टोटल वैल्यूज़ इसकी इतनी बनेगी। ओके सो अब मैं अगर करता हूँ प्राइस समरी को लेके इसको डायनेमिक बनाता हूँ, यहाँ पे आऊँगा। एंड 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 यहाँ पे हम लोग जो टोटल अमाउंट था, इसके अंदर क्या करने वाले हैं? तीन ब्रैकेट्स लगा दी। प्राइस समरी डॉट प्राइस ठीक है? अब आ गई बात टैक्स की। तो यहाँ पे आओ और यहाँ पे लगा दो price summary dot tax next is यहाँ पे आप कर सकते हो price summary dot delivery and इसमें स्मॉल डी आएगा। डिस्काउंट आप फिर से लगा सकते हो डॉट यार discount and last one is total so यहाँ पे प्राइस समरी डॉट टोटल अब ठीक है। अब कुछ गड़बड़ हो गया यार। अच्छा ये बंद नहीं हुआ। हम्म अब ठीक है। चेक कर लेते हैं। आई थिंक स्पैन में कुछ प्रॉब्लम हुई है। हम्म, यहाँ पे टोटल आ गया स्पैन यहाँ पे बंद हो गया, उसके बाद में प्राइस आया प्राइस में यार ठीक तो है सेव नहीं हुआ क्या? अच्छा अब ठीक है। ओके डिलीवरी के अंदर कुछ गड़बड़ है यार। हम्म, अच्छा यहाँ पे एक सिंगल ब्रैकेट लगा डबल नहीं लगा।
ऑलराइट, तो अब इस तरीके से बन गया। अब मैं चाहूँ तो एक प्रोडक्ट को लेट से मैं रिमूव करके आता हूँ किसी को भी। लेट्स से कि मैं आईफोन को रिमूव कर देता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। सो मैं इसको रिमूव करूँगा, अब वापस से यहाँ पे आऊँगा और आप देख सकते हो दो का हमारे पास परफेक्ट प्राइस है। अब लेट से कि आप सैमसंग के मोबाइल के ऊपर जाते हो और इसके आपने टेन कॉपीज ऐड कर ली, ठीक है, एंड अब बाद में आपने करा ऐड टू कार्ट। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे, तो आप देख सकते हो जो इसका प्राइस है सिंगल क्वांटिटी का तो ये हो गया, ठीक है, इसने एक क्वांटिटी का प्राइस बताया, बट अगर यहाँ पे टोटल आप प्राइस चेक प्राइस चेक करोगे ना, ये भी कम है। ऑलराइट, तो इसको मैं फिक्स करना पड़ेगा। अब इसको फिक्स कैसे कर सकते हैं, लेट्स सी। अब हम लोग क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पे प्राइस को ऐड करा है ना इस तरीके से, इसके लिए बस एक सिंपल तरीका है, यहाँ पे ना मल्टीप्लाई करवा दो, किसको इस तरीके से ऐड करके जितनी इसकी क्वांटिटी है ना उससे मल्टीप्लाई करवा दो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे प्लस साइन लगाऊंगा, डॉट क्वांटिटी, एंड अब मेरे हिसाब से पॉसिबली अनडिफाइंड, ओके अब चलेगा। Okay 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 okay, so by the way undefined हो तो नहीं सकता, बट ठीक है, एक बार के लिए अगर ऐसा आ रहा है तो हम लोग यहाँ पे इफ़ कंडीशन लगा सकते हैं। मुझे लगता नहीं इससे कोई दिक्कत होगी। इफ़ कंडीशन हमने लगाई, अगर क्वांटिटी है ही नहीं दैट मीन्स हमारे पास प्रोडक्ट हमने कुछ परचेज ही नहीं करा, तो मैं यहाँ पे कंडीशन लगा देता हूँ और अब ये आई थिंक ठीक रहेगा। लेट्स सी क्या अभी के लिए हमें आउटपुट मिल रही है यहाँ पे। And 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 alright, so अब ये परफेक्ट आ रहा है, आप चेक कर सकते हो। अगर आपको कैलकुलेट भी करना है तो फिफ्टी थाउजेंड ये हैं और ओके, सो सिंपल तरीका क्या कैलकुलेट करने का, बाकी सारे प्रोडक्ट कार्ट में से हटा दिए जाएं। ऑलराइट, इससे होगा क्या कि एक एक चीज़ हम लोग प्रॉपरली चेक कर पाएंगे। मैं इसको रिमूव टू कार्ट कर देता हूँ एंड वापस से यहाँ पे आता हूँ, आपको पता चल जाएगा ना कि एक ही कार्ट के अंदर प्रॉपरली चीज़ें काम कर रही हैं नहीं कर रही हैं। यहाँ पे आते हैं, इसको रिमूव टू कार्ट कर देता हूँ और वापस आता हूँ यहाँ पे। अब देखो इसके एक जो प्राइस है फाइव फिफ्टी, अगर फाइव फिफ्टी को मैं टेन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आता है फाइव फाइव जीरो जीरो। और बाद में अब इसके अंदर से कुछ टैक्स वगैरह का हो गया, डिस्काउंट वगैरह हो गया, और अब आप देख सकते हो ये वाला प्राइस टोटल आ गया है। राइट, तो अब अगर इसमें चाहो तो कुछ और प्रोडक्ट ऐड कर लो। लेट्स से कि आप नाइकी के टू शूज़ ऐड करना चाहते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आओगे, अब आपको इसके हिसाब से प्रॉपर प्राइस दिखेगा। Alright, so that's all for this part. मेरे हिसाब से आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आ गई, इसके अंदर अच्छा खासा लॉजिक भी लगा है। कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And please don't forget to support me by subscribe my channel, like this video and share your valuable feedback in comment section. और अगर uh, चाहो, अगर आपको अच्छा लग रहा है कि कुछ अच्छा खासा सीखने को मिल रहा है तो इससे मुझे और मोटिवेशन मिलेगा, आप पेटीएम के ऊपर कुछ डोनेशन भी कर सकते हो, यूपीआई भी चलेगा, पेटीएम वॉलेट भी चलेगा। So thank you guys, thank you so much for watching this video.